तो गाइस यार कल मैं shinchan और चोप गए थे एक बर्थडे पार्टी में, जो कि थी प्रेसिडेंट की बर्थडे पार्टी। और तुम्हें तो पता है कि हमारे पूरे के पूरे लॉस सैंटोस का जो प्रेसिडेंट है वो यार बहुत ज़्यादा पैसे उसके पास में, मतलब कि बहुत ज़्यादा अमीर है। तो उसके बर्थडे पार्टी में काफ़ी सारे ऐसे अमीर अमीर लोग आए थे जिनके पास काफ़ी लग्जरी लग्जरी कारें थी। तो भाई कल रात जो सीन हुआ है ना यार, वो देख के तो भाई मज़ा ही आ गया। तो वहाँ पे काफ़ी सारी लग्जरी कारें थी और भाई मेरा भी मन कर रहा था कि इनमें से एक ना एक लग्जरी कार को तो चोरी कर लूँ, क्योंकि यार ख़रीदने के लिए मेरे पास पैसे तो है नहीं, तो भाई कर क्या सकते। तो उनमें से हम चोरी कर सकते थे, बट यार यहाँ पे तुम्हें पता है कि पिछले कुछ दिनों से यार पूरे के पूरे लॉस सैंटोस में यार काफ़ी ज़्यादा पुलिस एक्टिव हो गई है, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा चोरी हो रही है अपने लॉस सैंटोस में। सो यार हम चोरी तो कर नहीं सकते, तो बट मेरे को कोई ना कोई ऐसा रास्ता निकालना पड़ेगा जिससे कि यार मेरे को भाई एक लग्जरी कार तो चाहिए, क्योंकि यार मेरे पास एक खचाड़ा कार है जो कि भाई किसी काम के नहीं है, भाई बिल्कुल चलती चलती बंद हो जाती है। तो यार मेरे को कुछ ना कुछ चीज़ चाहिए। तो भाई shinchan यार तूने जो कल रात को अपनी बेइज्जती होते हुए देखी थी यार, वो कैसी लगी? अरे यार फ्रैंकी भैया कौन सी बेइज्जती? अबे यार तू कहाँ पे सो रहा था? तूने यार बर्थडे पार्टी में सिर्फ खाने पे ही ध्यान दिया है, तूने यार ये चीज़ नहीं देखी कि वहाँ पे कितनी सारी लग्जरी लग्जरी कारें आई थी। अरे हाँ फ्रैंकी भैया यार वहाँ पे तो काफ़ी सारी लग्जरी लग्जरी कारें आई थी, मेरे को तो उनमें से काफ़ी सारी लग्जरी कारें अच्छी भी लग रही थी। अरे तो हाँ यार वही तो बोल रहा हूँ कि भाई वहाँ पे कितनी सारी लग्जरी लग्जरी कारें आई थी। भाई मेरा तो मन कर रहा था कि उनमें से किसी को एक को चोरी कर लूँ, बट यार वहाँ पे सिक्योरिटी भाई बहुत ज़्यादा टाइट।
अरे वाह, आज तो मजा ही आ जाएगा। तो दोस्तों आज मैं जा रहा हूँ franklin के घर पे, जहाँ पे जाके आज मैं उसकी बेइज्जती करने वाला हूँ, क्योंकि आज है मेरे पास पूरे के पूरे लॉस सैंटोस की सबसे बड़ी कार और सबसे महंगी लग्जरी कार, जो कि उसने कभी सपने में भी नहीं देखी होगी। तो चलो उसको दिखाते हैं और उसको थोड़ा सा चिढ़ाते हैं। तो ये लीजिए, मैं पहुंच चुका हूँ franklin के घर पे और ये देखो भाई उसकी कितनी ज़्यादा खचाड़ा कार है। अबे यार ये तो मेरी गाड़ी के पास में भी खड़ी अच्छी नहीं लग रही है, इसको यहाँ से कोई हटाओ। चलो मैं अपनी गाड़ी को यहाँ पे खड़ी कर देता हूँ और चलो हम चलते हैं नीचे और franklin से मिलते हैं। और मैं आपको बता दूँ कि मैं और franklin सिर्फ एक ही स्कूल में पढ़ते थे। वो होशियार नहीं था क्योंकि वो हमेशा खेल और कूद में रहता था, मैं हमेशा पढ़ाई की। और आज देखो मेरे पास क्या है, मेरे पास सब कुछ है, पैसा दौलत सब कुछ, कार गाड़ी घर सब कुछ है। और उसके पास में ये कचाड़ा सा कबाड़ा सा घर है जो कि भाई किसी भी काम का नहीं है। इतना छोटा घर तो मेरे नौकरों का होता है। और franklin कहाँ पे है? मैंने पूरा घर देख लिया यार। वैसे इसके घर से व्यू तो काफी मस्त आ रहा है पूरे के पूरे लॉस सैंटोस का, लेकिन यार ये franklin नहीं दिख रहा मुझे कहाँ पे। अरे franklin कहाँ पे हो?
अरे यार भाई मैं यहाँ पे हूँ, तुम कौन हो?
अरे यार मेरे को भूल गया, मैं तेरे बचपन का दोस्त जो कि तेरे क्लास का सबसे टॉपर बच्चा था।
अरे वाह यार भाई तू है क्या यार, वाह यार काफ़ी बड़े दिनों बाद में दिखा है यार, कैसे याद किया आज मुझे।
अरे आज मैं तेरे को अपनी सबसे बड़ी लॉस सैंटोस की कार दिखाने वाला हूँ।
अरे वाह यार तूने कार खरीद ली। हाँ भाई।
भाई मैंने यहाँ पे कार खरीद ली जो कि तेरी कार के सामने इतनी ज़्यादा बड़ी है कि तेरी कार कुछ भी नहीं है उसके सामने।
अरे वाह यार क्या बात है यार, तूने तो काफ़ी महंगी कार खरीदी होगी फिर तो। चल तो मैं भी देखता हूँ कहाँ पे है तेरी कार। अरे वाह यार क्या मस्त कार है भाई इसकी। अरे चोप जल्दी से बाहर आ भाई, तू भी देख इसकी कार। वाह यार क्या मस्त लग्जरी कार है। चोप तेरे को कैसी लगी?
अरे भाई साहब यार मेरे को तो काफ़ी अच्छी लगी है।
वाह यार मेरे को भी काफ़ी अच्छी लगी। गाइस यार यहाँ पे ये देखो, ये है मेरे दोस्त की कार। लेकिन यार ये कार भाई कितनी ज़्यादा बड़ी है भाई, अपनी कार से तो बहुत ज़्यादा बड़ी है यार, काफ़ी लग्जरी कार है यार।
अरे हाँ यार ये कार तेरी कार से बहुत ज़्यादा बड़ी है और तेरी औकात भी नहीं है ऐसी कार खरीदने की।
अरे यार भाई औकात पे मत जाओ यार, मैं तू तो मेरा दोस्त है यार, तू मेरे से मिलने आया या फिर मेरी बेइज्जती करने आया है?
अरे मैं तेरा दोस्त नहीं हूँ, मैं तेरी आज बेइज्जती करने आया हूँ क्योंकि मैं और तू दोनों एक ही स्कूल में पढ़ते थे। मैं तेरे को हमेशा बोलता था कि पढ़ाई कर ले भाई, पढ़ाई कर ले, नहीं तो ऐसी गाड़ी रखनी पड़ेगी, नौकर वाले घर में रहना पड़ेगा। लेकिन तूने पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया और आज देख तेरी गाड़ी कहाँ पे है, ये देख तेरी खचाड़ा कार और वो देख मेरी लग्जरी कार। तेरी गाड़ी मेरी गाड़ी के सामने खड़ी भी नहीं हो सकती।
अरे यार भाई मेरी गाड़ी को ऐसे मत बोलो यार, ये मेरे पापा ने मुझे गिफ्ट में दी थी। भाई तेरी गाड़ी होगी अच्छी, लेकिन यार मेरी गाड़ी भी काफ़ी मस्त है। चल पहली फुर्सत में तो यहाँ से तू निकल।
अरे अरे जा रहा हूँ, लेकिन तेरी गाड़ी बिल्कुल खचाड़ा है, मेरी गाड़ी के सामने कुछ भी नहीं है।
अरे गाइस यार ये तो आज उसने बेइज्जती वाली बात कर दी। तो ये देखो भाई हमारी गाड़ी, लेकिन यार ये मेरी तो पापा ने मुझे गिफ्ट में दी थी, तो मैं इसका कुछ कर तो नहीं सकता, बेच तो नहीं सकता, लेकिन यार मैं इसको भाई रिपेयर करवा सकता हूँ। तो चलो अब हम जाने वाले हैं यहाँ पे साइमन के पास में। अरे भाई साहब यार साइमन के पास में क्या करोगे franklin? अरे भाई साइमन के पास में जाएंगे और उसको यार ये कार हम दे देंगे और उसको बोलेंगे कि भाई इस कार के बदले में मेरे को कोई दूसरी कार दे दो। अरे भाई साहब यार ये तो हमारे अंकल जी की कार थी ना, जो कि आपको उन्होंने गिफ्ट में की थी। अरे हाँ यार ये पापा की तो कार है, लेकिन यार हम कर भी क्या सकते हैं यार, ये कितनी ज़्यादा पुरानी होगी। अब यार ये किसी भी काम की नहीं है। वैसे भी यार ये 2023 का टाइम है जहाँ पे काफ़ी काफ़ी लग्जरी कारें हैं और यहाँ पे भाई ऐसी कार का कोई भी काम नहीं हो। देखा तूने आज उसने मेरी कैसे बेइज्जती की। अरे हाँ यार franklin भाई मैंने देखा। तो चल आज हम जाने वाले हैं साइमन के पास में और उससे हम कोई ना कोई बड़ी वाली कार परचेज करेंगे। हाँ यार भाई shinchan हम कोई बड़ी से बड़ी कार परचेज करेंगे, जैसे कि पूरे के पूरे लॉस सैंटोस में किसी के पास भी ना हो। तो चलो हम चलते हैं सीधे सीधे साइमन की दुकान पे और वहाँ पे जाके, अबे यार मैं गलत रास्ते पे क्यों जा रहा हूँ भाई यार, चौप क्या कर रहा है भाई, तू भी नहीं बता रहा कि हम गलत रास्ते पे जा रहे हैं, तेरे को इसीलिए तो ऊपर बिठा रखा है। चल भाई हम सही चलते हैं अपने पूरे के पूरी शॉप के अंदर, और वहाँ पे जाके उससे पूछेंगे अगर उसके पास कोई लग्जरी कार होगी ना जो कि सबसे बड़ी हो, तो वैसे हम कोई कार परचेज कर लेंगे उससे। वैसे मेरे पास पैसे तो हैं भाई कुछ थोड़े मोड़े, देखते हैं अगर नहीं होंगे तो भाई उससे उधार कर लेंगे, अपना दोस्त यार इतना तो चल जाएगा। तो चलो हम चलते हैं सीधे साइमन की शॉप पे वहाँ पे। और यार रास्ते तो काफ़ी ज़्यादा नए नए बन गए भाई, समझ में भी नहीं आ रहा कि किस रास्ते से जाना है। और गाड़ी भी यार एकदम खचाड़ा भाई, ब्रेक भी इसमें काम नहीं करते। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं मैप में देखता हूँ कि भाई साइमन की शॉप है कहाँ पे, क्योंकि यार काफ़ी दिन हो गए यार साइमन की शॉप पे गए हुए। तो आई थिंक यहीं कहीं पे होगी, तो यहाँ पे क्लिक करते हैं और चलो चलते हैं भाई साइमन की शॉप पे। अबे यार भाई चोप ऊपर भाई पकड़ के रखना, अगर गिर गया तो भाई देख मर ही जाएगा।
अरे भाई साहब यार आप मेरी टेंशन मत लो, आप गाड़ी को सीधा चलाओ, अगर गाड़ी ठुक गई तो हम तीनों मर जाएंगे।
अरे यार भाई गाड़ी तो मैं एकदम मस्त तरीके से चला रहा हूँ, एकदम मक्खन से। बस हम थोड़ी देर में पहुँचने वाले हैं यार सिमियोन की दुकान पे, साइमन की दुकान पे, और वहाँ पे हम कोई ऐसी कार परचेज करेंगे भाई, ऐसी कार परचेज करेंगे जो कि पूरे के पूरे लॉस सैंटोस में किसी के पास भी ना हो। और भाई मैं उसको इतनी ज़्यादा बड़ी बनाऊंगा, बहुत ज़्यादा बड़ी बनाऊंगा, जितनी कि भाई पूरी की पूरी दुनिया में किसी के पास भी नहीं है।
अरे वाह यार भाई franklin यार, फिर तो भाई मज़ा ही आ जाएगा। चलो तो जल्दी से हम चलते हैं franklin की शॉप पे।
अरे हाँ बस यार हम बस पूछने वाले, बस थोड़ी दूर और है, ये लीजिए बस फाइनली हम पहुंच चुके हैं भाई साइमन की दुकान पे। और यहाँ पे तो देखो यार क्या लग्जरी लग्जरी कारें खड़ी हैं।
अरे यार भाई गाड़ी को तो बाहर ही खड़ी कर दो।
अरे हाँ यार shinchan गाड़ी को तो बाहर ही खड़ी करूंगा भाई, गाड़ी को अंदर थोड़ी ना ले जाऊंगा। चलो तो जल्दी से तीनों की दोनों की दोनों उतर जा भाई। यार चोप तू तो ऊपर ही बैठे रहना, तेरा वैसे भी कोई काम तो है नहीं। अबे भाई मेरे को क्यों ठोकर मारी है आपने? अरे यार गलती से लगी। और भाई यार साइमन क्या हाल है? अबे देख के चल बे, टक्कर क्यों मारा है? अरे सॉरी सॉरी भाई गलती से लग गई।
बता तो यार भाई आज कैसे मेरी शॉप के ऊपर आना हुआ भाई यार, काफ़ी दिनों बाद में दिखो यार franklin. और ये कौन सी गाड़ी यार, इतनी खचाड़ा गाड़ी लेके घूम रहे हो? मेरे दोस्त होने के बाद में तुम इतनी खचाड़ा गाड़ी को कैसे लेके घूम रहे हो? आज मैं तुम्हें यार अच्छी से अच्छी लग्जरी कार दिखाऊंगा। और, और भाई चोप यार क्या हाल है?
अरे यार टकलू भाई मैं तो मस्त हूँ यार, तू सुना तेरा क्या हाल है?
अबे यार टकलू मत बोला कर भाई, तेरे को कितनी बार बता रखा है भाई टकलू मत बोला कर, मेरे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। तो ये देख franklin, आज मैं तेरे को अपनी सारी की सारी लग्जरी कारें दिखाता हूँ जो कि आज आई हैं। अगर तू लेना चाहता है तो भाई जल्दी से बता दे।
अरे हाँ यार साइमन, मैं तेरे शॉप पे इसीलिए तो आया हूँ कि भाई मेरे को कोई ऐसी कार दे दे जो कि पूरे के पूरे लॉस सैंटोस में सबसे बड़ी हो, यानी कि बिगेस्ट कार हो पूरे के पूरे लॉस सैंटोस की, जो कि भाई मेरे को चाहिए। और चाहे भाई पैसे उसके लिए भाई कितने भी लग जाए, सारे के सारे पैसे मैं तेरे दे दूंगा और वो कार मेरे को दे दे। इनमें से कौन सी सबसे बड़ी कार है?
अरे यार franklin यार इनमें से तो कोई भी बड़ी कार नहीं है।
अरे नहीं यार साइमन, मेरे को तो सबसे बड़ी कार चाहिए पूरे के पूरे लॉस सैंटोस में।
अरे franklin यार उसके लिए तो तेरे को एक काम करना पड़ेगा यार, इन सारी की सारी कारों को एक साथ खड़ी करके इनकी वेल्डिंग करके इनको बिगेस्ट कार बनाने होगा पूरी की पूरी लॉस सैंटोस में।
तो गाइस क्या यार ऐसे काम चल जाएगा भाई, मेरे को नहीं पता। साइमन यार तू बता, वेल्डिंग से काम चल जाएगा? कभी यार बीच में से टूट तो नहीं जाएंगे ना गाड़ी, कभी बीच रास्ते में चलती चलती भाई अलग होगी दोनों की दोनों। अरे हाँ यार भाई ऐसा हो सकता है।
अरे नहीं यार shinchan भाई, अपने भाई टकलू भाई पे विश्वास रखो यार, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। अगर तुम मेरे पे विश्वास रखोगे तो भाई तुम्हारी गाड़ी पूरे पूरे लॉस सैंटोस की सबसे बिगेस्ट कार बन जाएगी।
अरे वाह यार भाई साइमन, फिर तो मज़ा ही आ जाएगा। जल्दी से तो मेरे को ये सारी की सारी गाड़ियाँ दे दे।
नहीं यार franklin, मैं सारी की सारी गाड़ियाँ नहीं दे सकता क्योंकि एक कार तो पहले ऑलरेडी बुक हो चुकी है। तो अब जा तू जल्दी से पीछे, यहाँ पे एक तेरे को ट्रक मिलेगा, वहाँ पे ट्रक को लेके आ जा।
अरे यार तेरे कहने से ही पहले आ गया भाई, मेरे को पता है कि यार तेरा ट्रक कहाँ पे खड़ा होता है। तो ऑल राइट गाइस, जल्दी से इसके ट्रक को लेके चलते हैं, क्योंकि यार इसी ट्रक के अंदर हम अपनी सारी की सारी गाड़ियों को लोड करके यहाँ से लेके जाएंगे एयरपोर्ट पे, जहाँ पे हम उन सभी को वेल्ड करके वहाँ पे उनसे बनाएंगे पूरे के पूरे लॉस सैंटोस की सबसे बिगेस्ट कार, और वो भी भाई लग्जरी कार। तो चलो फिर हम उसको बताएंगे अपने दोस्त को जो कि बैंक में मैनेजर बन के हमें इतना ज़्यादा भाई उसने चिढ़ाया था ना, अब बदला लेने का टाइम आ चुका है। बट यार ये ट्रक तो बाहर निकलने का नाम ही नहीं ले रहा भाई, जल्दी से निकल जा। ओ शिट यार ये क्या हुआ भाई, मैंने तो ट्रक को डी अटैच कर दिया, मेरे को जल्दी से इसको अटैच करना पड़ेगा, नहीं तो भाई कैसे गाड़ियों को मैं इसके छोटे पार्ट में थोड़ी ना बिठा के लेके जाऊंगा। तो चलो हम जल्दी से इसको अटैच करवा देते हैं यहाँ से। ऑल राइट फाइनली ये देखो भाई मैंने इसको अटैच कर दिया है, और यहाँ पे मैं इसको लेके आज कौन साइमन की शॉप के आगे, और जल्दी से इसको यहाँ पे मैं खड़ी कर देता हूँ। भाई साहब क्या लग रहा है मतलब कि ट्रक तो, तो चलो मैं जल्दी से भाई चुटकी बजा के इन सारी सारी गाड़ियों को अपने यहाँ पे इसके अंदर डाल देता हूँ।
अरे हाँ यार भाई franklin, जल्दी से ये सारी की सारी गाड़ियों को इसके अंदर डाल दे।
अबे यार ये बंदे, अबे भाई मेरे को क्यों मारा भाई, क्या कर दिया?
अरे तूने मेरे को धक्का मारा।
अबे धक्का ही तो मारा था भाई, रुक तेरे को अभी अपनी बंदूक दिखाता हूँ, चल निकल पहले फुर्सत में, नहीं तो साले की खोपड़ी उड़ा दूंगा। निकल भाई, भाई डर गया यार वो बंदा तो। चलो खैर छोड़ो, ठीक है यार साइमन भाई, मैं तेरी पेमेंट तेरे बैंक अकाउंट में डाल दूंगा। कितने बने पैसे मेरे को वैसे बता दे कि कितने की है पूरी की पूरी।
अरे यार franklin यार ऐसी क्या बात होगी यार भाई, पैसों की तो कोई बात ही नहीं है।
ठीक है तो भाई पैसों की कोई बात नहीं है तो तू मेरे बैंक अकाउंट में अपने नंबर दे देना, मैं तेरे को वहाँ से पेमेंट कर दूंगा, चाहे कितने भी डॉलर बनो। तो चलो ऑल राइट गाइस, यहाँ पे मैंने सारी की सारी गाड़ियों को अपने ट्रक के अंदर लोड कर लिया है। और भाई भाई देखो यार क्या मस्त लग रही है। और एक कार बच गई जो कि यार मेरे को पहले उसने मना कर दिया था कि यार वो कार जो पीछे खड़ी है ना वो कार यार ऑलरेडी बुक हो चुकी है, तो उस कार को तो यार दे नहीं सकते। वैसे यार ये कार भी मिल जाती है ना तो भाई अपनी गाड़ी बहुत ज़्यादा बड़ी बन जाती। उसके आगे तो भाई यार फिर तो लोग ऐसे हाथ जोड़ते भाई खड़े होके कि भाई ये है पूरे के पूरे लॉस सैंटोस का सबसे अमीर इंसान जिसका नाम है franklin. भाई मज़े ही आ जाते। तो खैर कोई बात नहीं, फिर हम कभी खरीद लेंगे अगर आएगी तो, और फिर हम उसको वेल्ड कर लेंगे। ठीक है तो यार भाई साइमन मैं चलता हूँ, यहाँ से निकलता हूँ और मैं जल्दी से अब एयरपोर्ट पे जाने वाला हूँ, तेरी पेमेंट तेरे बैंक अकाउंट में हो जाएगी। अरे हाँ यार भाई ठीक है ठीक है, फिर मिलते हैं, जल्दी से जा और वहाँ पे जाके अपने इन सारी सारी कारों को अटैच कर ले। ठीक है यार भाई बाय बाय। तो चल आ जा भाई shinchan और चॉप, जल्दी से अपने भाई ट्रक के अंदर बैठ जाओ, हम निकलते हैं यहाँ से जल्दी से एयरपोर्ट के लिए और वहाँ पे अपन दोनों को करनी पड़ेगी वहाँ पे वेल्डिंग। ठीक है तो चल जिन जल्दी से गाड़ी के अंदर आके बैठ जा, मैं तेरा वेट करता हूँ वहाँ पे। ठीक है यार साइमन, तेरे सारे के सारे पैसे मैंने तेरे बैंक अकाउंट में डाल भी दिए हैं। और चोप यार तू इसके ऊपर ही खड़ा रहेगा क्या भाई, जल्दी से गाड़ी के अंदर आ जा। आप भाई टाइम आ चुका है अपनी इस गाड़ी को सबसे बिगेस्ट कार बनाने का, क्योंकि मेरे पास इस टाइम है पूरी की पूरी छः लग्जरी एसयूवी और ये इनका नाम है जी वैगन कार, जो कि भाई सबसे मस्त लग रही है। तो चलो लेके चलते हैं अपनी गाड़ी को। भाई shinchan आ चुका है, जल्दी से चोप भी बैठ गया भाई अपने ट्रक के ऊपर। और भाई चोप तेरा ये काम है कि भाई अपनी गाड़ियों पे ध्यान रखना, अगर एक भी गाड़ी गिर गई ना तो भाई काफ़ी करोड़ों का रुपयों का नुकसान हो जाएगा। तो चलो भाई हम चलते हैं अपने एयरपोर्ट पे, और एयरपोर्ट पे जाने के बाद में वहाँ पे मेरे को और shinchan और चोप, यार वैसे चोप तो क्या वेल्ड करेगा, मेरे को shinchan को इन सभी कारों की वेल्डिंग करनी पड़ेगी। अरे नहीं यार भाई मैं भी करवा दूंगा। अरे नहीं यार चोप यार बस तू एक काम करना, बस तू साइड में खड़े होके ना कुछ खाते पीते रहना। तो ऑल राइट गाइस, हम आ चुके हैं यहाँ पे अपने एयरपोर्ट पे। और ये देखो भाई मैंने यहाँ पे अपनी गाड़ियों को भी खड़ी कर दिया भाई, उनके काफ़ी टायर घस गए यहाँ पे यार भाई, ये देखो टायर के निशान। तो चलो देख लो भाई, ये है अपनी छः की छः लग्जरी कारें जिनका नाम है जी वैगन, भाई अपनी फेवरेट कार है। अब टाइम आ चुका है भाई shinchan इन सभी कार्स को वेल्ड करने का, और वेल्ड करने के बाद में अब बनाएंगे इनसे हम अपने पूरे के पूरे लॉस सैंटोस के सबसे बिगेस्ट लग्जरी कार। और फिर उस बंदे को हम चिढ़ाने वाले हैं जिसने हमें एक छोटी सी पिद्दी सी कार दिखाई थी जिसका नाम था BMW। अब मैं उसको दिखाऊंगा अपनी करोड़ों की, करोड़ों की क्या यार मिलियंस की कार जो कि सबसे बड़ी होने वाली है। तो इसके लिए मेरे को सबसे पहले करना क्या होगा कि यहाँ पे अपनी गाड़ी को यहाँ पे बिल्कुल स्टेट में खड़ा करना होगा।
और यहाँ पे वो सारी की सारी गाड़ियों को यहाँ पे लेके आके इसके पीछे खड़ी करना होगा। तो चलो मैं जल्दी से काम कंप्लीट करके आप सभी को मिलता हूँ। तो जल्दी से इसके अंदर हम बैठ जाते हैं और चलो इसको लेके चलते हैं। अरे यार franklin भाई यार मेरे का क्या काम है यार, मेरा काम भी मुझे बता दो। अरे यार shinchan तेरा भी काम भाई मैं अभी तुझे बता दूंगा, उससे पहले मेरे को करना क्या होगा कि यहाँ पे मेरे को गाड़ियों को एक दूसरे के सामने खड़ी करना होगा ताकि यार हम वेल्डिंग अच्छे से कर सके। अब आजा, अब है तेरा काम यहाँ पे, अब मैं तेरे को बता दूंगा तेरा काम क्या है। मेरे को सिर्फ एक दो गाड़ी और खड़ी कर लेने दे, उसके बाद में मैं तेरे को बता दूंगा। और भाई चोप ना तू वहीं पे खड़ा रहना, अगर गाड़ी के नीचे आ गया ना तो भाई तेरी चटनी बन जाएगी। तो भाई हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, थोड़ा दूर ही रहना भाई गाड़ी से। तो चलो यहाँ पे जल्दी से भाई मैंने अपनी जी वैगन को यहाँ पे लगा दिया। भाई वैसे कलर बताओ तुम्हें कलर कैसा लग रहा है, तुम्हारा कौन सा फेवरेट कलर है जी वैगन का। तो यहाँ पे फाइनली गाइस यहाँ पे मैंने अपनी सारी की सारी गाड़ियों को तो नहीं भाई सिर्फ पांच गाड़ियों को यहाँ पे मैंने खड़ा कर दिया है। और मैंने भाई shinchan को भी काम बता दिया कि उसको कैसे गाड़ियों की वेल्डिंग करनी होगी। अगर भाई shinchan तो थोड़ी भी मिस्टेक करेगा ना तो भाई गाड़ी अपनी ख़राब हो जाएगी और करोड़ों का नुकसान हो जाएगा। अरे यार franklin भाई यार कैसी बात कर रहे हो यार, मैंने अभी तक आपकी कोई ऐसी बात मतलब कि ऐसे काम किया है जो कि आपको पसंद नहीं हो। इस गाड़ी को भी ऐसी वेल्ड करूँगा कि आप देखते रह जाओगे। अरे वाह यार, इसीलिए तो भाई मैंने तेरे को ये काम दिया है। चलो तो गाइस यहाँ पे मैं जल्दी से अब अपनी आखिरी वाली गाड़ी को यहाँ से उठाता हूँ और लेके चलता हूँ इसको वहाँ पे और लगा देते हैं इसके बिल्कुल पीछे, ताकि यार अब बन जाए अपने पूरे के पूरे लॉस सैंटोस के सबसे बिगेस्ट कार जो कि भाई जी वैगन की होगी। तो चलो मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया है और आप जाके देखते हैं कि भाई चोप कैसा क्या काम कर रहा है। भाई चोप यार तूने अभी तक एक गाड़ी को भी वेल्ड नहीं किया है। अबे यार भाई बहुत ज़्यादा टाइम लगा रहा है। अरे हाँ यार franklin भैया यार ये गाड़ी काफ़ी लग्जरी है, इसलिए भाई मैं थोड़ा सा ध्यान से काम कर रहा हूँ। ठीक है ठीक है, तो चल मैं भी जल्दी से इसको वेल्ड कर देता हूँ। वैसे यार टाइम तो लग रहा है भाई, सच बोल रहा था यार shinchan भाई, इन गाड़ियों को वेल्ड करने में टाइम तो लगता ही है भाई। यार देखो यार कितनी ज़्यादा मेहनत लग रही है भाई मेरे को यहाँ पे करने में, भाई पसीने तो भाई बहुत ज़ोरों से आ रहे हैं। तो देखते हैं क्या होता है भाई, कितना टाइम लगने वाला है यहाँ पे मुझे। तो मेरे को लग रहा है कि भाई काफ़ी टाइम लगेगा, दो तीन घंटे तो लगेंगे इस काम को कंप्लीट करने में। तो ऑल राइट गाइस यार यहाँ पे भाई तीन घंटे लग गए सारी के सारी गाड़ी को यार यहाँ पे वेल्ड करने में। और ये देखो भाई फाइनली बन गई है अपने पूरे के पूरे लॉस सैंटोस की सबसे बिगेस्ट कार। और ये क्या हुआ भाई, अबे नहीं यार ये हमारी गाड़ी में ऐसा क्या हो गया गाइस यार यहाँ पे मुझे समझ में नहीं आ रहा। अरे हाँ यार franklin भैया यार ये क्या चीज़ होगी, मुझे तो लगता है किसी की नज़र लग गई। अरे नहीं यार इसके इंजन में यार कोई ना कोई गड़बड़ी आई होगी। तो देखते भाई क्या करते हैं। तो ऑल राइट गाइस, मैंने इसको भाई बिल्कुल ठीक कर दिया है पूरे के पूरे इंजन को। यार यहाँ पे इंजन में थोड़ी सी मिस्टेक आ गई थी, जिसकी वजह से यार इसमें भाई कुछ ऐसी मिस्टेक हो गई थी कि यार ये गाड़ी ना उड़ने वाली गाड़ी बन गई थी, वो भी भाई ऐसे फिरकी की तरह। तो मैंने इसके इंजन को पूरा का पूरा रिपेयर कर दिया है दोबारा से। भाई बहुत ज़्यादा देर लग गई, बट यार फाइनली ये देखो भाई रेडी है हमारी लॉस सैंटोस की सबसे बिगेस्ट luxury car, जो कि दिखने में यार क्या मस्त लग रही है। अब बताऊंगा भाई उसको यार, उसने मेरी बेइज्जती की थी ना। तो चल यार shinchan जल्दी से भाई अपनी गाड़ी के अंदर बैठ जा, और भाई चोप यार तू भी जा गाड़ी के ऊपर बैठ जा, गाड़ी के अंदर तो नहीं बैठ पाएगा, चल तो जल्दी से बैठ जा गाड़ी के अंदर। और यहाँ पे अरे यार ये क्या दिक्कत हो रही है, अरे यार franklin भैया यार मैं तो गाड़ी के अंदर बैठ गया। हाँ यार ठीक है, तो भाई चल यार जल्दी से चोप भी भाई गाड़ी के ऊपर बैठ गया। और ये देखो रेडी है हमारे लॉस सैंटोस की बिगेस्ट luxury car. वाह भाई मज़ा ही आ गया यार। अरे हाँ यार भैया यार गाड़ी में ऊपर बैठ के तो मज़ा ही आ रहा है। अरे यार franklin तू बता अब तेरे को कौन सी कार चाहिए यार, ये कार चाहिए या फिर भाई वो BMW वाली कबाड़ी सी छोटी सी कार चाहिए? अरे यार franklin भैया मुझे तो यार ये वाली कार पसंद आ गई है, यही कार हमारी होगी। अरे भाई मज़ा ही आ जाएगा। हाँ यार shinchan भाई बहुत ज़्यादा मेहनत लगी, बहुत ज़्यादा पैसे लगे, बट यार फाइनली मैंने तूने बना दी यार पूरे पूरी लॉस सैंटोस की बिगेस्ट कार। अरे यार franklin भैया यार आप मुझे कैसे भूल सकते हो? अरे नहीं यार चोप यार तेरे को कैसे भूल सकते हो भाई, तेरा भी तो काम था, तेरा खाना पीने का सारा काम तेरा ही था ना। <laughs> भाई यार यही काम तेरे को मिला था। अरे हाँ यार franklin भैया यार मज़ा ही आ गया यार आज तो। चलो तो गाइस यहाँ पे तुमने देख ली कि भाई मैंने बना ली अपने पूरे पूरे लॉस सैंटोस की सबसे बिगेस्ट luxury car. और ये रही तुम्हारे पीछे यार गाड़ी, क्या मस्त लग रही है यार एकदम चुमेश्वरी। तुम्हें कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। और अब मेरे को भाई कोई भी नहीं चिढ़ाएगा, उल्टा मैं लोगों को चिढ़ाऊंगा कि देखो मेरे पास है पूरे पूरी लॉस सैंटोस की सबसे बिगेस्ट कार। और इसके अंदर भाई मैंने कुछ ऐसा ऑटोमेटिक सिस्टम लगाया है कि यार ये कलर भी चेंज कर सकती है, बट वो मैं अभी नहीं करने वाला क्योंकि वो नेक्स्ट एपिसोड में मैं आप सभी को दिखाऊंगा कि कहने, कैसे मैंने उसके इंजन में ऐसा काम करवाया है जिससे कि ये ऑटोमेटिक अपना कलर भी चेंज कर पाएगी। और इसके इंजन में भाई मैंने सुपर कार मोड भी इंस्टॉल करवा लिया है जिससे कि यार भाई ये एक सेकंड में यार पूरे के पूरे 100 किलोमीटर क्रॉस कर जाएगी। तो है ना काफ़ी मस्त बात। अरे हाँ यार franklin भैया यार ये तो काफ़ी मस्त बात है। तो ठीक है यार आप मिलते हैं गाइस आप सभी को हमारी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।